हेलो बच्चों, chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम हिंदी ओलंपियाड 2022-23 माध्यमिक स्तर कक्षा छठवीं से आठवीं तक जिला स्तरीय प्रश्न पत्र जो 23 फरवरी में संपन्न हुए हैं, इस प्रश्न पत्र को हल करेंगे। देखेंगे आप कितने अंक आपको मिलेंगे। तो हम देखें कुल प्रश्न इसमें जो है पचास है, जो तीन तीन अंकों के एक एक प्रश्न हैं। प्रश्न पत्र में निर्देश दिए गए हैं। नंबर एक, सभी प्रश्नों को हल करना अनिवार्य है। दूसरा निर्देश है, प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक निर्धारित है, सही उत्तर देने पर तीन अंक दिए जाएंगे। तीसरा निर्देश है, प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक उत्तर सही है। सही विकल्प के लिए ओ एम आर शीट के गोलों को भरना है। ये थे निर्देश। अब देखेंगे हम सही जो हल है। प्रश्न क्रमांक एक से शुरू करेंगे। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो कृपया कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त होते रहेगी। आइए अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक एक, सही वर्तनी शब्द कौन सा है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ए इसका जो है रूप ये सही है। प्रश्न दूसरा है, मोहन ने कंप्यूटर खरीदा, इस वाक्य में क्रिया शब्द है। तो क्रिया कौन सा शब्द है? खरीदा। खरीदा शब्द क्रिया है। अब यहाँ तीसरा प्रश्न है, वर्तमान काल में वाक्य के अंत में कौन सा शब्द आएगा? तो वाक्य के अंत में कौन सा शब्द आएगा? बी, रहा है, ये शब्द आएगा। इसके बाद प्रश्न चौथा है, अप्रत्यक्ष शब्द के लिए उचित वाक्यांश है। तो जो, जो अप्रत्यक्ष मतलब जो सामने ना हो, तो जो आंखों के सामने ना हो, सी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पाँच, काली बिल्ली दूध पी गई में विशेष क्या है? तो इसमें विशेष बिल्ली ही है, सी इसका सही आंसर उत्तर हो जाएगा। प्रश्न छठवां है, जब वाक्य में क्रिया समाप्त हो जाती है तब काल होता है। तो इसमें जो है आपको अ, समाप्त हो जाता है, इसमें आपको स्वविवेक से अ, समझ लेना है। वैसे इसमें अनिश्चित काल हो सकता है। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न सात, कवि शब्द का स्त्रीलिंग है। तो इस शब्द का स्त्रीलिंग कवित्री है, ये इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न आठ, दाल ना गलना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो अर्थ होता है सी, काम ना बनना।
इसके बाद देखेंगे प्रश्न नौ, सही वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? यहाँ पर उज्जवल जो लिखा है सही वाला कौन सा है? तो डी इसका जो उज्जवल है ये सही है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न दसवां, क्रिया पुनरुक्त शब्द का उदाहरण है। तो क्रिया पुनरुक्त शब्द उदाहरण पढ़ते पढ़ते ये उदाहरण है इसका सही बी। इसके बाद देखेंगे प्रश्न ग्यारहवा, बाजार में चांदी की चमक बढ़ती जा रही है, इस वाक्य में चांदी शब्द है विशेषण, इसका सही आंसर आ जाएगा बी। इसके बाद देखेंगे प्रश्न बारह, उपयोगी शब्द में उपसर्ग है, उपसर्ग जो पहले लगता है उप, यहाँ पर बी सही आंसर है। इसके बाद ता प्रत्यय जोड़कर नया शब्द कौन सा है? तो समानता नया शब्द बन जाएगा, बी सही आंसर है इसका। इसके बाद चौदहवां प्रश्न देखें हम, शुद्ध वाक्य चुने। इसमें हमको शुद्ध वाक्य चुनना है। गाय है खा, खाती घास, ये भी शुद्ध नहीं है, तो ए बी सी, तो सी इसका सही है। सूर्य पूर्व दिशा से निकलता है, ये शुद्ध वाक्य है। इसके बाद प्रश्न पंद्रहवा देखें हम, किस उपसर्ग का प्रयोग कर अवरोध शब्द बना है? तो अब शब्द का जो प्रयोग करने के बाद में अवरोध बना है, तो डी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न सोलह, ग्रह शब्द में र का रूप है, तो रेप का रूप है, डी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न सत्रह, वे युग्म शब्द जिनमें सम्मिलित दोनों शब्द समान होते हैं वे कहलाते हैं विपरीत विपरीत आर्थी शब्द कहलाते हैं, ये इसका सही आंसर है। प्रश्न अठारह, भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है, तो भाववाचक संज्ञा का उदाहरण क्या है? ए सुंदरता। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न उन्नीस, अचानक तेज बारिश शुरू हो गई वाक्य में रेखांकित शब्द का विशेषण है, तो इसमें डी सही आ जाएगा, गुणवाचक विशेषण, ये सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद प्रश्न क्रमांक बीस है, बस खचाखच भरी थी मैं विशेष है, तो क्या भरी थी विशेष? खचाखच भरी थी, तो बस ही इसमें सही आंसर हो जाएगा ए। इसके बाद प्रश्न इक्कीस, अनौपचारिक पत्र में लिखा जाता है, तो अनुप अनौपचारिक पत्र में लिखा जाता है अभिवादन, ये लिखा जाता है, डी इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखिए आप प्रश्न बाईसवा, कर शब्द का एक अर्थ हाथ है तो दूसरा अर्थ है काम, ये ये वाला जो है इसका आंसर सही आ जाएगा। प्रश्न तेईस है, अभिनंदन, अभिवादन और अभियोग शब्दों में है समान उपसर्ग है, बी इसका सही जो है आंसर आ जाएगा। इसके बाद प्रश्न चौबीस है, निम्नलिखित शब्दों में व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है, तो व्यंजन संधि कौन सी नहीं है इसमें? इसमें महर्षि जो है व्यंजन संधि नहीं है। इसके बाद देखेंगे पच्चीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विसर्ग संधि का नहीं है? तो सज्जन जो है इसमें विसर्ग संधि का उदाहरण नहीं है।
प्रश्न छब्बीस देखें हम, निम्नलिखित समसामासिक पदों में अव्ययभाव समास का उदाहरण नहीं है। तो अव्ययभाव समास का उदाहरण क्या नहीं है इसमें? डी, रात दिन, क्योंकि ये द्वंद्व समास है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न सत्ताईस, दिए गए सामासिक पदों में अन्य पदों से भिन्न पद है। अन्य पद यहाँ राजपुरुष, देशभक्ति, रणभूमि, ये एक से शब्द है। यहाँ भिन्न शब्द क्या है? माता और पिता। बी इसका सही आंसर है। इसके बाद प्रश्न अट्ठाईस देखें, कर्म कारक सर्वनाम का उदाहरण है। तो इसमें हम देखेंगे बी आपको ये उदाहरण है। इसके बाद देखिए उनतीसवा प्रश्न, अकर्मक क्रिया युक्त वाक्य है। तो इसमें अकर्मक क्रिया युक्त वाक्य क्या है? ए, अली सेब को खा रहा है, यह जाएगा इसमें। फिर तीसरा है तीसवा प्रश्न, पिताजी के साथ मैं भी बाजार जाऊंगा वाक्य में निपात शब्द है। तो जाऊंगा मैं भी, भी जो है इसका डी सही है, निपात शब्द। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न इकतीसवा, निम्नलिखित शब्दों में निपात शब्द नहीं है। अब इसमें क्या नहीं है निपात शब्द? अब, ए, ये नहीं है। बत्तीसवां प्रश्न है, जिसकी उसकी शब्द है, क्या है जिसकी उसकी शब्द है? सी, संबंधवाचक सर्वनाम है। तैतीसवां प्रश्न है, सत्य स्नेह शील सुख सागर पंक्ति में अलंकार है। तो इसमें अनुप्रास अलंकार है, बी इसका सही आंसर है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न चौंतीस, इस दौड़ धूप में क्या रखा है? आराम करो आराम करो, इस पंक्ति में रस है। तो इसमें डी हास्य रस है। पैंतीसवां प्रश्न, बड़े बड़ाई ना करे बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मेरो मोल, इस छंद को कहते हैं। तो इस छंद को दोहा कहते हैं, सी इसका सही आंसर है। इसके बाद प्रश्न छत्तीसवां है, निम्नलिखित शब्दों में विकारी शब्द है। तो इसमें विकारी शब्द क्या है? सी अच्छा। इसके बाद देखेंगे सड़तीसवां प्रश्न, हरीश विद्यालय पहुंच गया होगा, यह वाक्य है। तो इसमें संदेहवाचक वाक्य है, सी इसका सही आंसर है। इसके बाद प्रश्न अड़तीसवां, कारक के अंतर्गत कर्ता ने कर्म को करण से विभक्तियां है तो अपादान कारक की विभक्ति है। तो इसमें से डी आएगा, से अलग होना, ये वाला सही आंसर है। इसके बाद उनचालीसवां प्रश्न है, व्याकरण में कारक के भेद है। तो व्याकरण में कारक के आठ भेद होते हैं, तो सी इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न चालीसवां, धन शब्द का एक अर्थ बड़ा हथौड़ा है, जबकि दूसरा अर्थ है दौलत, ये इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे अपठित गद्यांश। आज कॉलोनी के मैदान में होली जलने वाली थी। सभी बच्चे अपनी अपनी पिचकारी और दोस्तों के साथ उत्साह से मैदान में जमा हो गए। थोड़ी देर में होलिका दहन का कार्यक्रम आरंभ हो गया। बच्चे यह देखकर अचंभित थे कि लकड़ी के स्थान पर दहन के लिए कुछ और ही तरह की वस्तु रखी थी। कोई नीम का सूखी पत्तियों का ढेर जमा रहा था, कर रहा था, तो कोई कपूर, तो कोई जड़ी बूटियों को रख रहा था। पापा यह सब क्या है? होलिका दहन में तो लकड़ियाँ जलाते हैं ना? अनु ने अपने पिताजी से पूछा। अरे बेटा, होलिका दहन तो प्रतीक है, इसका असल संदेश तो यह है कि हम अपने अंदर की बुराइयों को जलाकर राख कर दें और प्रेम के रंग एक दूसरे पर बिखेर दें। पत्तियां और जड़ी बूटियों को जलाकर इस बार हम हर्बल होली मनाएंगे। अब इसमें क्या करना है, इसमें उपयुक्त गद्यांश को पढ़ करके नीचे लिखे प्रश्नों के यही विकल्प चुन करके लिखना लिखना था। प्रश्न इकतालीस है, होलिका दहन कहाँ आयोजित होती है, अनुच्छेद के आधार पर बतलाएं। तो यहाँ पर हमने देखा था कि आज कॉलोनी के मैदान में होली जलने वाली थी, तो ये कहाँ थी, यहाँ पर देख लें हम, कॉलोनी के मैदान में। ये सी जो है सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे प्रश्न बयालीसवा, पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में सहायक है। हर्बल होली जो है इसमें सहायक है, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न तैंतालीसवा, होलिका दहन शब्द में दहन शब्द का अर्थ है, तो दहन शब्द का क्या अर्थ है, जलाना। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न चौवालीसवा, अनुच्छेद में होलिका दहन का अर्थ बतलाया गया है, क्या बतलाया गया है, बी अंदर की बुराइयों को जलाना। इसके बाद पैंतालीसवां प्रश्न है, अनुच्छेद में कौन से रंगों का संबंध होली से बतलाया गया है, तो ए जो है इसमें प्रेम के रंग का ये बतलाया गया है। अब देखेंगे अपठित पद्यांश, अभी गद्यांश देखे थे हमने। आशीषों का आंचल भरकर प्यारे बच्चे लाई हूँ, युग जननी में भारत माता द्वार तुम्हारे आई हूँ, तुम ही मेरे भावी रक्षक, तुम ही मेरी आशा हो, तुम ही मेरे भाग्य विधाता, तुम ही प्राण पिपासा हो। अब इसमें हमको पद्यांश को हमने पढ़ा और इन में जो प्रश्न बने हुए इनका उत्तर देना था। तो यहाँ देखेंगे प्रश्न छियालीस में उपयुक्त कविता आधारित है, किस पर आधारित है, देशभक्ति पर आधारित है, ये सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न सैंतालीस, कविता के आधार पर परस्पर सही जोड़ा नहीं है, तो जो कविता हमने पढ़ा उस पर हमने जैसे आशीष आंचल ये जोड़ा है, युग जननी भारत माता ये भी जोड़ा है, बच्चे भावी रक्षक ये भी जोड़ा है, लेकिन डी जो है भारत माता भाग्य विधाता ये जोड़ा उसमें कविता पे नहीं है।
अड़तालीसवां प्रश्न है, भविष्य <clears throat> भविष्य का रक्षक कहा गया है, पक्षियों को कहा गया है कि जानवरों को कहा गया है, क्या बुजुर्गों को, क्या बच्चों को? तो इसमें सी बच्चों को सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद उनचासवां प्रश्न है, युग जननी किसे कहा गया है? तो भारत माता को युग जननी इसमें कहा गया है, ये सही आंसर है। प्रश्न पचासवां है, बच्चे भावी रक्षक और भाग्य विधाता है, क्योंकि क्यों है वे? वे बहुत चंचल होते हैं, इसलिए भावी रक्षक और भाग्य विधाता है। तो इस प्रकार हमारे एक से लेकर के पचास प्रश्नों तक के हल संपूर्ण हल हो जाते हैं। आशा है आपने इसी तरह हल किए होंगे और नेक्स्ट टाइम का जो पेपर रहेगा उसका भी मॉडल आंसर के लिए चैनल में बने रहें। धन्यवाद।